जो युवा ब्रह्मचर्य नाश कर रहे हैं उनको मैं एक बात समझाना चाहता हूँ, एक उदाहरण से उनको समझाऊंगा। जैसे मक्खी गुड़ के लिक्विड फॉर्म होती है जो गुड़ की, उसके ऊपर जब बैठती है तो उसको खाने में बड़ा आनंद आता है। एक समय ऐसा आता है जब वो उड़ना चाहती है लेकिन उड़ नहीं पाती और वह वहीं पे रह के ख़त्म हो जाती है, मर जाती है। ऐसे ही जिन युवाओं को ब्रह्मचर्य नाश करने में आज आनंद आ रहा है तो कल वो ये अपना विनाश समझें। अगर आज ब्रह्मचर्य की रक्षा नहीं की, आने वाले
लो साथी भारत की तकदीर को, भारत की तकदीर को पहचानो आने वाले, पहचानो आने वाले कल की तस्वीर को।
ब्रह्मचर्य क्या है? नमस्ते दोस्तों, मैं सुरेश आर्य, आपका दोस्त। आज बात करूंगा ब्रह्मचर्य के विषय पे, जहां पे युवाओं का पतन हो रहा है, हमारे युवा चारित्रिक पतन से गिरते जा रहे हैं, वहीं पे हमारे जैसे और आप जैसे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने आप को वीर्यवान बना रहे हैं, अपने आप को बुद्धिमान बना रहे हैं और अपने ब्रह्मचर्य की रक्षा कर रहे हैं। तो इसी बीच दोस्तों आज बात करेंगे ब्रह्मचर्य है क्या। ब्रह्मचर्य को दोस्तों अगर बात करें तो हर व्यक्ति की एक अलग ही अवधारणा है। कोई कहता है जीवन भर अविवाहित रहना ही ब्रह्मचर्य है, वहीं पे कुछ लोग कहते हैं वीर्य की रक्षा करना ही ब्रह्मचर्य है, वहीं पे कुछ लोग कहते हैं हर तरह की सुख सुविधा त्याग देना ही ब्रह्मचर्य है। दोस्तों जानते हैं हमारे ऋषि मुनि ब्रह्मचर्य के बारे में क्या कहते हैं? हमारे ऋषि मुनि बताते हैं ब्रह्मचर्य दो शब्दों से बना है, ब्रह्म और चर्य। ब्रह्म इसका अर्थ है ईश्वर, वेद, ज्ञान और वीर्य आदि। चर्य इसका अर्थ है चिंतन, अध्ययन, उपार्जन और रक्षण आदि। इस प्रकार के ईश्वर चिंतन, वेदाध्ययन, ज्ञान, उपार्जन, वीर्य रक्षण आदि अर्थ हुए। ये सब इसके अर्थ निकले। इन सब का परस्पर घनिष्ठ संबंध है, गहरा संबंध है इनका। वैसे ब्रह्मचर्य का नाम लेते ही लोगों के हृदय में वीर्य रक्षा का भाव उठता है, इसी को ही लोग ब्रह्मचर्य समझते हैं। किंतु एक ही साथ ईश्वर चिंतन करना, वेद पढ़ना, ज्ञान और विद्या की प्राप्ति करना तथा वीर्य रक्षा करने के नाम ब्रह्मचर्य है। जो मनुष्य वीर्य की रक्षा नहीं करता और विषय भोगों में फंसा जाता है, वह वेद के अध्ययन, विद्यार्जन और ईश्वर चिंतन कभी नहीं कर सकता। शरीर, मन और आत्मा को पूर्ण शक्तिशाली और बलवान बनाना, किसी प्रकार इनकी शक्तियों का ह्रास और नाश न होने देना ही ब्रह्मचर्य है। और थोड़ा इसको समझिए, इन तीनों में किसी भी एक व्यक्ति का नाश हुआ तो वह ब्रह्मचर्य संपूर्ण नहीं, अधूरा है। अंततः शारीरिक, मानसिक और आत्मिक शक्तियों को पूर्ण उन्नत को विकसित करो। यह कैसे रह होगा? ब्रह्मचर्य पालन से। ब्रह्मचर्य का स्थूल रूप वीर्य रक्षा है। दोस्तों जैसे हम बताएं आपको, जैसे आज के समाज में देखें, खान पान से कहें या फिर जो विचारों से कहें, युवाओं का चारित्रिक पतन हो रहा है।
हमारे युवाओं का चारित्र गिरता जा रहा है, सोशल मीडिया पे अश्लीलता परोसी जा रही है, बच्चे को पता ही नहीं है। हमारी दो पीढ़ियाँ, एक जो आज की पीढ़ी है, एक इससे पहले, इन दोनों की गलतियों की वजह से राष्ट्र का पतन हो रहा है। दोस्तों, यदि पहली पीढ़ी ने ब्रह्मचर्य का पालन किया होता तो आज जो आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, जो अंग प्रदर्शन कर रहे हैं, हर तरह तरह के गाली गलौज करते हैं, तो ये नहीं होता। तो इसलिए आप ब्रह्मचर्य का पालन कीजिए, आपकी आने वाली संतान वीर, बलवान और बुद्धिमान होंगी। आने वाली संतानों के लिए आप उनको अच्छा बनाने के लिए ब्रह्मचर्य का पालन कीजिए। युवावस्था तक ब्रह्मचर्य का पालन जरूरी है दोस्तों। अगर आप जीवन भर चाहते हैं कि मेरी आयु लंबी हो, दीर्घ आयु का सपना देखते हैं, आप सौ साल जीना चाहते हैं, तो ब्रह्मचर्य का पालन जरूर करें। हमारे युवाओं को मैं कहना चाहता हूं, हर तरह की बुरी आदतें छोड़ दीजिए। जो युवा ब्रह्मचर्य नाश कर रहे हैं उनको मैं एक बात समझाना चाहता हूं, एक उदाहरण से उनको समझाऊंगा। जैसे मक्खी गुड़ के लिक्विड फॉर्म होती है जो गुड़ की, उसके ऊपर जब बैठती है तो उसको खाने में बड़ा आनंद आता है। एक समय ऐसा आता है जब वो उड़ना चाहती है लेकिन उड़ नहीं पाती और वह वहीं पे रह के ख़त्म हो जाती है, मर जाती है। ऐसे ही जिन युवाओं को ब्रह्मचर्य नाश करने में आज आनंद आ रहा है तो कल वो ये अपना विनाश समझें। अगर आज ब्रह्मचर्य की रक्षा नहीं की, आने वाला समय तुम्हारा दीर्घायु नहीं लघु आयु होगी आपकी, अपना जीवन बर्बाद हो जाए, बीमारियों से घेर ली जाओगे। तो अपना अगर अपना जीवन अच्छा जीना चाहते हो तो ब्रह्मचर्य का पालन कीजिए। अगली वीडियो में ऐसे ही हम किसी अन्य विषय बात करेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।